motihari के पहाड़पुर प्रखंड क्षेत्र में बड़े पैमाने पर इंदिरा आवास लाभार्थियों से अवैध रूप से रिश्वत लेने का मामला उजागर हुआ है। जानकारी के अनुसार शारदा देवी ने आवास सहायक धर्मेंद्र पर आरोप लगाए हैं कि उनसे आवास देने के नाम पर चालीस हजार रुपए रिश्वत देने का दबाव बनाया जा रहा है। वहीं रुपए न देने पर उसका नाम इंदिरा आवास से वंचित कर दिया गया है।
जी धर्मेंद्र जी हैं इंदिरा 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 हमरा से रुपया मांगनी चालीस हजार रुपया हम तीस हजार रुपया कर्जा पैसा काट के दे देनी दस हजार रुपया ना देनी वो खतरा हमार कागज बिक देनी कहनी तले दस हजार रुपया ना देबू तले तहार इंदिरा आवास ना मिली।
फिलहाल इस मामले में लाभार्थी शारदा देवी ने आवास सहायक के खिलाफ पहाड़पुर थाना में आवेदन देकर जांच की मांग की है। Punjab Kesari Tv के लिए motihari से अरुण की रिपोर्ट।